Hello everyone, welcome to Indian kitchen by Rachna Gilotra. आज मैं जो रेसिपी आपसे शेयर करने जा रही हूँ वो अप्पे भी है और मंचूरियन भी, यानी अप्पे को हम मंचूरियन स्टाइल में बनाने वाले हैं। इसे आप ब्रेकफास्ट में या फिर स्नैक्स की तरह भी खा सकते हैं और ये बहुत ही कम ऑयल में बन जाती है, इसलिए हेल्दी भी है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक बॉल में आधा कप सूजी लेंगे, इसमें वन फोर्थ कप दही डालेंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे और फिर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अभी ये मिक्सचर बहुत ड्राई लग रहा है, इसमें मैं थोड़ा सा पानी और डालूंगी। अब ये दही और सूजी का स्मूथ पेस्ट बन गया है, इसे हम 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। सूजी ने दही और पानी अब्जॉर्ब कर लिया है और ये पेस्ट थोड़ा थिक हो गया है, इसलिए हम इसमें पानी और ऐड करेंगे। ये पेस्ट अभी भी थिक है तो इसमें हम थोड़ा पानी और डालेंगे। अब ये एकदम स्मूथ बैटर बन गया है। अब इसमें हम डालेंगे वन फोर्थ कप बारीक कटी हुई गाजर, वन फोर्थ कप बारीक कटा हुआ प्याज, वन फोर्थ कप बारीक कटी हुई शिमला मिर्च और वन फोर्थ कप बारीक कटा हुआ धनिया। अब हम इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और क्योंकि ये सब्ज़ी डालने से थोड़ा गाढ़ा हो गया है तो इसमें थोड़ा पानी और ऐड कर लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून भुना हुआ जीरा पाउडर और वन फोर्थ टी स्पून गरम मसाला। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। अब हम इसमें one four teaspoon baking soda डालेंगे, इससे हमारे अप्पे सॉफ्ट और फ्लफी बनेंगे। हमारा मिक्सचर बिल्कुल इतना पतला होना चाहिए। चलिए अब इनसे अप्पे बनाते हैं। अप्पे स्टैंड को हल्का सा गरम करके इसके हर मोल्ड में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। और हर मोल्ड में लगभग एक बड़ा चम्मच पेस्ट डालते जाएंगे और उसको चम्मच से इवनली स्प्रेड कर देंगे।
और अब इसको लिड लगाकर लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक पकने देंगे। लिड लगाने से अप्पे की ऊपर वाली सरफेस भी स्टीम में अच्छी तरह से पक जाती है। अब हम इनको पलट देते हैं। ये लोअर साइड से बिल्कुल अच्छी तरह से सिक गए हैं। अब इनको हम दूसरी तरफ़ से भी अच्छी तरह से पका लेते हैं। ये अप्पे दोनों साइड से क्रिस्पी हो चुके हैं तो इन्हें हम निकाल लेते हैं। अब नेक्स्ट राउंड में भी हमें पहले इस मोल्ड में ऑयल डालना पड़ेगा, वरना अप्पे हमारे नीचे से जल जाएँगे। बट सेकेंड टाइम में ये थोड़ा जल्दी बन जाते हैं। अप्पे का मसाला बनाने के लिए हम मिक्सी जार में दो बड़े टमाटर लेंगे, दो से तीन छोटे छोटे अदरक के टुकड़े और एक लहसुन, एक हरी मिर्च और इसको हम मिक्सी में पीस लेंगे। ये हमारा टमाटर का पेस्ट रेडी हो गया है। अब एक कढ़ाई में दो टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। इसके बड़े बड़े कटे हुए स्लाइसेस डालेंगे। इस प्याज को हमने सौटे करना है, बस इतना सौटे करना है कि ये क्रंची रहे। इनको हम निकाल लेते हैं। और अब इसी ऑयल में हाफ़ टी स्पून सरसों के दाने या मस्टर्ड सीड्स डालेंगे। थोड़ा सा करी पत्ता। करी पत्ता हल्का सा ऑयल में भून लेंगे। और अब इसमें डालेंगे वन टीस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर और ये टमाटर का पेस्ट। और इस पेस्ट को हमने ड्राई होने तक भूनना है। ये पेस्ट एकदम ड्राई हो गया है और इसने अपना ऑयल भी छोड़ दिया है। अब इसमें हम एक टेबलस्पून टमाटो सॉस डाल देंगे। अब इसमें वन फोर टीस्पून काली मिर्च पाउडर डाल देंगे और इनको अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। अब ये अप्पे हम इसमें डाल देते हैं और इसको मसाले के साथ अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ये देखिए, ये देखने में बिल्कुल मंचूरियन जैसे लग रहे हैं और इसमें ऑयल भी ज़्यादा नहीं लगा है। इसमें हम ये प्याज मिक्स कर देते हैं।
अब इस पर बारीक कटा हुआ धनिया डालेंगे और थोड़े से सफ़ेद तिल यानी वाइट सेसमे सीड्स। तो ये है हमारे Appe स्टाइल मंचूरियन। बहुत ज़्यादा ऑयली भी नहीं है और बहुत ही टेस्टी है।
ये देखिए, ये बहुत ही सॉफ्ट और स्पॉन्जी बने हैं।
तो आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे आप कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा, जिससे मुझे पता लगता है कि मेरी रेसिपीज़ आपको कैसी लगी। और जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा।